नमस्कार, मैं हूं सुकृति रॉय चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। मुंह का छाला सुनने और बताने में ये एक आम रोग लगता है, लेकिन इससे जुड़ी सच्चाई जानने के बाद ही शायद इसे कोई सामान्य रोग समझे। डॉक्टर के मुताबिक छाले से अन्य गंभीर बीमारियां भी जन्म लेती हैं, तो कुछ ला-इलाज बीमारियां भी इससे हो सकती हैं। कई बार खाना खाने पर मुंह में छाले हो जाते हैं और अगर किसी व्यक्ति के मुंह में छाले हो जाएं तो कोई भी चीज का सेवन करने में काफी परेशानी होती है, लेकिन कुछ वक्त बाद मुंह में छाले अपने आप ही ठीक भी हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि मुंह में छाले हो जाते हैं और थोड़े दिन के बाद अपने आप ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन अगर मुंह में छाले आते हैं और जल्दी ठीक नहीं होते हैं तो ये एक गंभीर बीमारी का संकेत हो सकते हैं। कई बार ज्यादा तीखा खाने की वजह से मुंह में छाले हो जाते हैं, तो किसी का खाया हुआ झूठा खाना खाने की वजह से भी छाले होते हैं। कई बार तीखी चीजें खाने के बाद मीठी चीजें खाने की वजह से भी मुंह में छाले हो जाते हैं और अपने आप ठीक भी हो जाते हैं, तो ये एक आम बात है। लेकिन अगर आपके मुंह में छाले हैं और वो ठीक नहीं हो रहे तो ये लिप कैंसर का संकेत देते हैं। अगर किसी व्यक्ति को लिप कैंसर की समस्या होने वाली होती है तो उससे पहले उसके मुंह में छाले हो जाते हैं, फिर धीरे धीरे वो मुंह के छाले घाव बन जाते हैं, जिसके बाद ये घाव जल्दी ठीक नहीं होते और इसमें दर्द होने लगता है। अगर आपको भी ऐसे कोई लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आप तुरंत डॉक्टर के संपर्क में आएं। वहीं तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल छाले की समस्या को दूर करने में बहुत फायदेमंद है। इसमें जल्द ही छालों को राहत मिलती है। तुलसी के 3 से 4 पत्तों को पीसकर इसका रस निकालकर छालों पर लगाने से बहुत फायदा होता है। वहीं घरेलू इलाज में हल्दी एक चमत्कारिक औषधि है। 1 चम्मच हल्दी को गर्म पानी में डालकर 15 से 20 बार कुल्ला करने से मुंह के छालों को आराम मिलता है। बात की जाए नमक की तो आधा चम्मच नमक लेकर उसे गुनगुने पानी में मिला लें। अब पानी से मुंह के हर हिस्से में धीरे धीरे घुमाएं। ऐसा करने से कुछ देर दर्द और जलन तो होगा, पर छाले जल्दी ठीक हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।